Hi, I am Forum Marfadya Patel और इस वीडियो में मैं आपके साथ शेर करने वाली हूँ 5 best types of taglines या headlines जो आप अपने कोई भी digital camping या content में इसको use कर सकते हो ताकि आपके digital content की reach 50% से भी ज्यादा उपर आए Taglines का काम होता है लोगों का attention graph करना यानी कि लोग internet के उपर जब भी कोई content search करते हैं बहुत सारा data search करते हैं तब वो tagline या एक सही title को पढ़ते हुए ही decide करते हैं कि उन्हें कौन सा video देखना है या फिर कौन सा blog पढ़ने हैं तो tagline हमारी हमेशा बहुत ही ज़्यादा catchy, crisp, short and simple होनी चाहिए लोग scroll करते करते भी बहुत ही short time के attention में भी उसको पढ़ पाए ऐसी crisp tagline लेखिए local language में भी हम taglines लिख सकते हैं यानी कि आप Hindi, Gujarati, Marathi, Telugu ऐसी language में भी लिख सकते हूँ पर समझ में आना चाहिए So, here I am going to share with you ऐसे 5 best types of tagline जो आप कहीं पे भी इस्तमाल कर सकते हो अपने digital content के लिए और आपको short short result मिलेगा पर उससे पहले मैं चाहती हूँ कि अगर आप ऐसे ही digital दुनिया में आगे बढ़ना चाहते हो या फिर बहुत ज़दा excel करना चाहते हो हम ऐसे बहुत सारे tips and techniques लेके हमारे videos में आते हैं तो please आप हमारी channel को subscribe कीजिए bell button डबाना मत बूलिए ताकि हमारे नए videos जब भी आए तब आपको notification ज़रूर मिले Taglines लिखना बहुत ही ज़्यादा simple है मैं आपके साथ five types of ऐसी taglines share कर रही हूँ जो आप कहीं पे भी use कर पाओगे first पहली होती है question type of taglines यानि कि आप हमेशा अपने taglines में question के form में रखे है मैं कुछ example share करते हूँ for example are you dreaming of best holidays looking for a best career options एसी कोई भी आप taglines लिखे जिसमें आप लोगों को question पूछ रहे हो होता यह है कि जब आपकी यह taglines लोग पढ़ते हैं तो उनको भी कहीं ना कहीं अपने mind में ऐसे questions आ रहे हैं और तूरंत ही वो आपकी taglines के साथ connect कर लेते हैं ऐसे ही connection बनने से उनको लगता है कि यह topics मेरे लिए ही बना है और इसमें मुझे मेरे सारे सवालों के जवाब मिल जाएंगे और इसलिए लोग इसको पढ़ना या फिर वो videos देखना पसंद करते हैं So I think you should try the question type of taglines Second, मैं यहाँ पर दूसरा जो share कर रहे हूँ That is how to How to taglines बहुत ही ज्यादा common है लोग हमेशा इसको बहुत सरे digital marketing campaigns और experts के द्वारा आप सुनते होंगे कि how to taglines बहुत ही अच्छी चलती है And trust me, yes, it's true क्योंकि how to ऐसी taglines है जिसमें हम कोई भी topic दुनिया का उठा के उसको कैसे किया जा सकता है उसके उपर हम सिखा सकते है लोगों को जैसे कि how to wrap a sari, या फिर how to cook, या फिर how to format a phone आप ऐसे बहुत सारे चीजे लोगों को सिखा सकते हो जो आपके पास knowledge है, आपके domain या आपके channel के related information है लोग हमेशा internet के उपर पाया गया है कि information, education ये सारी चीज़े सबसे ज्यादा search करते है 67% से भी ज्यादा users internet का इस्तमाल कुछ न कुछ नहीं चीज़े सीखने के लिए learnings के लिए करते है So how to can be really a good taglines for you Third, number taglines, यानि कि आपकी tagline में कोई ना कोई numbers होने चाहिए जिसे आप लोगों को sure shot, figures के form में उनको बता रहे हो कि आप उनको एक list दे रहे हो For example, five best tips to do a grooming या फिर nine days and nine नवरातरी वावतार या फिर best digital marketing की पाँच टेक्नीके जो आपको इस्तमाल करनी है Numbers वाली tagline से हमेशा लोगों को ये लगता है कि हमारे पास सीधा ऐसे bullet points में 5 या 7 या फिर कोई भी number आप ले लो इतने उनके answers है, उनके solutions है तो वो पढ़ना पसंद करते है क्योंकि number of solution जब fix रहते है तो हमें महनत थोड़ी कम लगती है, ऐसा लगता है तो वही mindset से लोग अंदर पढ़ना पसंद करते है फोर्थ, best taglines जी हाँ, internet के उपर जब भी हम कुछ भी search करते है या लोग कुछ भी search करते है तो उन्हें हमेशा best solutions चाहिए तो क्यों ना हम उन्हें best solutions प्रोवाइड करें सो जो भी आपका content लिख रहे हो, उनकी tagline आप ऐसी कुछ ड्राफ कर सकते हो कि best digital marketing workshops in India या फिर best way to lose your weight in just 7 days best tips and techniques for grooming ताकि होता ये है कि लोगों को मिलेगा कि इसमें हमें best जो भी है filter किया हुआ solution या answer वही मिलने वाला है और लोग हमेशा best ही डूनते हैं सो उनकी बेस्ट दीजिए, fifth and मेरे लिए सबसे ज़्यादा important और आप सब के लिए भी आज के वीडियो का ये सबसे बड़ा take away हो सकता है ऐसी taglines, curiosity या फिर secret revealing taglines friends ये taglines ऐसी है जिसको पढ़ने के लिए लोगों को बहुत ज़्यादा curiosity हो सकती है लोगों को हमेशा secrets जानने में बहुत मज़ा आता है या फिर कोई भी चीज का जब आप कोई facts and figures कैसे मिले है, success का mantra कैसे मिला है और ये सारी चीज़े जानने में उनको बहुत ज़्यादा interest रहता है So, reveal the secrets, ये taglines बहुत interesting है मैं कुछ example देना चाहते हूँ First, जैसे कि आप बता सकते हो Secret revealed how Narendra Modi ji can work for 18 hours a day या फिर, the secret revealed for Amitabh Bachchan still working on the age of 77 ऐसे सारे चीजे जहाँ पे लोग उनका secret जानना चाहते है कि क्या है ये राज तो ऐसी taglines बहुत अच्छे से चल सकते है Success mantra to earn 3 million dollar within a week अब ऐसी taglines लोगों को बहुत ज्यादा पसंद आती है और उनको curiosity होती है कि मैं कब ये video देखू या कब ये blog वड़ू और कब ये secret मेरे पास आजाए ताकि मैं भी इसी implement करपा हूँ I hope यहाँ पे मैंने पांच और टाइप की taglines आप लोगों के लिए clear cut example के तौर पे आपको reveal की है First, questions Second, how to Third, list या numbers Fourth, best taglines And fifth, and बहुत जदा important, secret leveling headlines Alright, so मुझे लग रहा है कि यहाँ पे आप लोगों ने सारे type के headline समझ लिए तो अब आप इसको implement कीजिए और मैं चाहते हूँ कि जब भी आप implement करें और आपको उसमें से जो भी success मिले Please do comment here आपकी success stories share कीजिए इसी के साथ मैं आज के लिए अलविदा ले रहे हूँ Bye bye see ya till next to my video